और आपको पता है कि वह मास खाके आया है और उसके हातों में गंदगी लगी हुई है या उसने थूप लगा लगा करके ऐसे और फल रग दिये हैं एक तो तौलने वाला जो होता है पात उसी में फिशाब करके लाके पूरो छिलकाओ कर दिया क्यों करो यह थूका था कि त्यक्तिल है क्यों ने बंद करते हूं ऐसे चलेगा है यह अजब बात है यह आजब तर स्ट्शन है वह थूखेंगे अरे अपने घर में दूखो यह बारकें से नोगों के समदरो आप समदरो नमुश्का दोस्तो समचा 2.0 की एक नया वीडियो में आप लोगों का स्वागत है दोस्तो आज एक शांदार डिवेट वीडियो लेकर आ गया हूँ वीडियो अन्तक देखना दोस्तो आज की डिवेट होने वाली है देश के सबसे लोपियो और नीडर परता कर अमिता भोगनियोत्री और रादमवितिक विश्क भजील आहमत के बीच में दोस्तो आज की डिवेट में ये आप लोग देखेंगे की योगी जी के फैसले पर क्यों नाराज है देश का मुसल्मान क्यों इन लोगों ने होटेल या अपना दुकन के सामने अपना न मैं एक बात समझना चाहा रहा था कि अधिकांश लोगों ने का कि ये मुस्लिमों के साथ भेदभाव करने वाला निर्देश है डो मैंने समय agreement जो निरुदेश सब के लिए वह मुस्लिमों के साथ भेद भा़ करने वाला कैसे यह कि से लॉक जो नियम सब पर लागू है यह सब पर लागू है रफिक की दुकान हो उसपर भी लागू और रावन दयल्ких दुकान हो से पहले आप कुछ बोल रहेते हैं भारत की छे कंपनियां बीफ एक्सपोटर और च्व कंपनियां तीवारी जी लोगों की और वह नाम है अलीना अलीना फ्रोजन मीट अलकभीर फ्रोजन मीट ऐसे तमाम बड़े-बड़े मुसलिम नामों से वह कम वह क्यों नहीं चलते हैं सरकार को करना चाहिए कि यह हिंदू की कंपनी वहां तो आप चुप हो जाते हैं इस पर बात ही नहीं करते हैं आजकर आप फिल्ड में कम जाने लगें आप इस्टूडियों में ज्यादा समय आप पहले जो फिल्ड में घुमते तो आप बहुत बहुत कुछ अच्छा अच् कि अच्छार में हजारों मुसलमान सर्वत पिलाते हैं उनको खिचडी खिलाते हैं यह हमारा धार्मी मामला है कि हम उनको सर्वत पिलाएं उसको भी मना कर देंगे आप इस अरवत मत बिलाओं तो आप तो क्या करना चाहिए देश के अंदर यह तो चुनाव में उन लोग उ थीक थीक दुबारा आते दूबारा आते फजीलमत दुबारा दूबर में रावसाफ पास चलूँगा फिर हंगामा क्यों मचा यह जब जिसको खाना हो खाएगा फिर कहे को तकलीप है फिर बवाल किूए जब इतनी सरल बात है और अल फरीजा आल फ्रोजन जो भी नाम है उसका मुद्धा भी उठाओ भाहिया, क्यों ने उठना चाहिए, बिल्कुल उठना चाहिए, उनके यहां भी लिखा होना चाहिए, और एक बात फजील एमद ने गलत कही दी तथ्यात्मक तोर पर, वो दुर्स्त करना जरूरी है, कई बार हो जाता है, जलबाजी में, भारत क कानून और उत्तरपदेश सरकार का खादी सुरक्षा मानक कानून, यह दोनों कानून, यह नहीं कहते हैं कि दुकान का नाम क्या रखो रखो, क्या, यह रोख कोई सरकार नहीं लगा सकती, फजील एमन थे थोड़ा तो उसको ट्विस्ट कर दिया, जानबूज के, है ना, अ आपने उसका नाम के ट्रीना केफ चाय का ढावा रखो, और चाय अमिताप बच्चन गर्ने का जूस वाला रखो, उसके कोई समस्चा नहीं, रहाव साब, इतने ही तो कहा सरकार ने, और योगी ने अपने मन से नहीं कहा, जा दो हजारा और दो हजारा चानून, पालन कराने लेकिन उसके मालिक की जगा आपको लिखना पड़ा है कि बसी महमद, इतनी तो बात है, और अलफरीनों कोन बता रहे हैं जो फजील एमद, जो भी कमपनी है, उसमें भी यही नियम लागू है, उसमें भी उसको एक जगा फ्रेम करा के वो टांगना होगा, कि इसके मालिक तौकिर रजजा जैसे जहरीले आदमियों के ब्यान आ जाते हैं, और वो ब्यान आते हैं कि काफिरों की दुकान से, या हिंदू की दुकान से सामान मत खरीदना, आपका जो रोजा है वो भंग हो जाएगा, खराब हो जाएगा, और उसमें फजील साब भी डिबेट में रह हुआ है, और आपको पता है कि वो भी मास खा के आया है, और उसके हाथों में गंदगी लगी हुई है, या उसने थूक लगा लगा करके ऐसे हैं, और वो फल रग दिये हैं, जैसे वीडियो वाइरल होते हैं, आपने थूका होगा, तंदूर के अंदर रोटी बन रही होती ह हैं, और उन पर थू, और करके वो उस रोटी को डाला जाता है, अभी एमदाबाद के अंदर एक बहुत बड़ा इस्टिंग उपरेशन हुआ और फिर सरकार ने च्छापा डाला वहाँ पर, कि वहाँ एक मुस्लिम समों से कचोड़ी बेचता था, और उसको हिंदू भी खा रहे थे पता नहीं था, लेकिन वहाँ किसी कारिगर ने जब कंप्लेंट करी, कि ये बीप मिलाता है, तो वो विक्ती की दुकान सील हुई, और फैक्टी सील हुई, और उसको अरश्ट कर लिया गया, जब आपको इस परकार की बाते करोगे, उबर पे आपका नाम लिखा यानि जो आजमी जिसनों खरी देगा, फ्रूट बाला खरी देगा, फ्रूट बाले से, अगर उसको लगेगा, और ये बंदा हिंदु है, प्रूट साफ कुत्रे रखे होंगे, इसमें पिसाब में नहीं दोए होंगे, जब तो ना लेके पानी से, अगर सब्जी दो रहे हो प्रूट दो रहे हो, और उसको कावट जी आते हैं आपके पास, मैं बिजर आती और प्रशांद पठेल जी पाचलों, उससे पर एक बात याद आ गई, कि एक टीवी पर डिवेट हो रही थी, ये ऐसे विशे पर, एक मौलाना साफ थे इस्लामिक स्कॉलर, उनसे एंकर ने क इसलामिक स्कॉलर है कि नहीं है, क्या है, आज कर ये भी पता करना मुशकिल है, कौन हिंदू स्कॉलर है, कौन मुसलिम स्कॉलर है, है भी किने, उन्होंने कहाँ कि ये तो हमारे मज़व का मसला है, इसमें मत बोलो, क्या, थूकने बाला, अब ये तो नहीं चल सकता न, तब भी कर नहीं सकते थूक का कैसे खेला सकते किसी को बेश सकते जिल तो जाने पढ़ेगा अपने घर में यह नियम लागू हो सकता है आपस में दूसरे की रोटी पर थूख दो परिवार में दूसरे को थो नहीं सकते हो मुगतमा हो जाएगा यह विश्य है बड़ा गंबिर विजय राठी जी मुलाइम सिंग्जी की सरकार थी जब यह कानून नियम बना ठिक आपने देखे होगा बहस में आने सपहले ठिक मनमोहन सिंग्जी की सरकार 2011 में इस पर केंदर ने एक कानून बनाया धावा हो फेक्टरी हो वाहन हो प्राइवेट कॉमर्शियल वाहन हो उन्हों सब पर नाम पता ओनर का ऑकुपेंट जो अकुपाईल किये उस वक्त अगर ओनर नहीं है फेक्टरी एक्ट में वेवस्ता है मालिक और अभी कब्जेदार कौन नाम पता डेलिपोन सब फिर यह समविधान विरोधी देश विरोधी समाज विरोधी मुस्लिम विरोधी कैसे हो गया विजय भाई देखें मिताब जी पहले तु सबसे पहले सब लोगों को मेरा नमस्कार जमीन बाटते फिड़ते हो आसमान बाटो तो जाने इंसान की अलग बड़े परिंदे चाटो तो माने और जब आदम पैदा हुआ था क्या था हिंदू या मुसल्मान मजभ अपरताओ तो माने और जब खून की जरुरत पड़ती है पूस्ते हो किस मजभगा है दूसरे मजभगा खून डॉक्टर को लोटाओ तो जाने अरे चांद से सिखो जो इद का वियर करवा चोटा दियो काटते हो नसले और फसले इस बैर को काटो तो माने मैं आप से बता दो मिताब ज इतने सालों से कावड यात्रा चल रही है क्या आज तक ऐसा जरूरत पड़िया विवाद हुआ नहीं हुआ कभी लेकिन क्योंकि समाजवादी पार्टी लोगसवा में उत्रप्रदेश की सबसे बड़ी पार्टी बनी क्योंकि मुझा फंडगर से दंगाईयों को गट रही है यह द्रम में बाटा जा रहा है जो आपने अब सुनाई मैं यह आभी तक नहीं समुना पाया तीन चर्श्वेश्वाद्वकर में कैसे बाटा जा रहा है सब को नाम लिखना है फिर दो ब्लादू उंची अबाग में सब को नाम लिखना है किसी को चूट नहीं प्रक्राइब करते हो तक यह पूछ रहूं ना उसकी जरूरत इसी टाइम पर क्या पड़ी तर्क की कसवटी पर ठीक है वीजय भाई आगे बात तर्क की कसवटी पर बात कम जोर है अगर यह निर्देश जारी हुआ होता कि मुसल्मान अपने डावे पर नाम लिखेंगे मैं पहला आदमी होता जो विरोध में ख़ड़ा होता यह अनावश्यक विवाद में मेरी रुची नहीं रही ती मैं उसके खिलाप ख़ड़ा होता इसके समाज़बादी पाट्री की सब्सक्राइब सिट्रोस क्या लेन देना नहीं विजलाटी अभी दुबारा में आएंगे अभी आप सुन लोग मुलैंजिंग की समय में कानून बनाता तब तब वह भी परिंदे बांट रहते आसमान बांट रहते मुलैंजिंग वी और म कि यह बोलो ना कानून बदल दिया जाए जावेद हभीब ने का वीडियो जब बाइरल हुआ था एक गुप्टा नाम की महिला थी पूजा गुप्ता याइसी कुछ नाम था उनका उनके सिर्पे थुक के उसने बाल काटे थे वीडियो बाइरल हुआ जावेद हभीब जैसे प्रसिद्ध व्यत्ती को फिर माफी मांगनी पड़ी थी केमरे के सामने आका ऐसे हरकते क्यों करो यह थुका था कि क्या खेले क्यों नहीं बंद करते हूं ऐसे चलेगा गजब बात है यह आजब तर स्ट्रशन है वह थूखेंगे अपने घर में दूखो यार मारें से लेकर और पनीर से लेकर सबस्टी सब लेकर सब हिंदू इस खरीटे हैं अब तो कभी सोचे भी नहीं कि ऐसा कुछ होता है और मुस्लीम बस्कियों में जाकर देख लिए जाए जाए जान लिए आप भी समझते हैं लेकिन चुड़ा आप भी हिंदू है इसलिए उस भावना एक मुस्लिम बिद्वान को टीवी पर किये बोलते हुए सुना इसी पर बहुत थी कि थुकने की वीमारी क्यों है तुम लोगों को तो उन्होंने का है हमारे मजब का मसला है इसको हम नहीं सकते लोग रहते हैं यहां पर दोस्तों वीडिया आन तक देख लिए तो अच्छी एर म.